साथियों, देश की आजादी के पततर साल पूरे निहों पर, मैंने लाल के लिए से एक आवान किया है, ये आवान है गुलामी की मानसिक्ता से पुरी तरह मुक्पी का। आजादी के इतने वर्षों के बाद, आखिरकर मुझे ये क्यों कहना पड़ा, क्या जरुत पड़ी ये कहने की। ऐसा इसलिए क्योंकि हमारे देश को गुलामी की मानसिक्ता ने ऐसा जकड़ा हुआ है कि प्रगती का हर कारिय कुछ लोगों को अपरात की तरह लगता है, या तो गुलामी के तराजू से प्रगती के काम को तोला जाता है। इसलिए लंबे समय तक हमारे अहां अपने आस्था स्थलों के विकास को लेकर एक नफ्रत का भाव रहा, विदेशों में वहां की संस्कृती से जुड़े स्थानों की ये लोग तारिप करते करते नहीं ठकते, लेकिन भारत में इस प्रकार के काम को हे द्रश्टी से देखा जाता था, इसकी बज़ए एक ही थी, अपनी संस्कृती को लेकर हीन भावना, अपने आस्था स्थलों पर अविस्वास, अपनी विरासत से विद्वेश, और ये हमारे समाज में, आज बड़ा हो, ऐसा नहीं है, आज हादि के बाद, सोमनात मंदिर के निर्मार के समय क्या ह हुआ था, वो हम सब जानते हैं, इसके बाद, राम मंदिर के निर्मार के समय, इतिहाँ से भी हम बली भाती परिचीत है, गुलामी के ऐसी मानसिक्ता ने, हमारे पूजरी पवित्र आस्थास्थलों को, जरजर स्थिति में ला दिया था, सेंकड़ों वर्सों से, मौसम की मा सहते आ रहे हैं, पत्तर, मंदिर सल, पूजर स्थल के जाने के मार्ग, वहाँ पर पानी की वावतावत, उसकी तबाई, सब कुछ तबाह हो करकर रख दिया गया था, आप याद कर ये साथियों, दसकों तक हमारे आध्धात्मिक केंद्रों की स्थिति ऐसी रही, वहाँ की यात्रा जीवन की सबसे कठीन यात्रा बन जाती थी, जिसके प्रति कोटी-कोटी लगों की स्रद्दा हो, हजारो सांस स्रद्दा हो, जीवन का एक सपना हो, कि उस धाम में जाकर के मथा टेक के आएंगे, लेकिन सरकारे ऐसी रही, कि अपने ही नागरिकों को, वहाँ तक ज खुलामी की मानसिक्ता ने उनको जगड के रखा था, यह अन्याय थाग नहीं था भाईयो, यह अन्याय थाग नहीं था, यह जवाब आपका नहीं है, यह जवाब एक सो तीस करोड देश वासियों का है, और आपके इन सवालों का जवाब देने के लिए इस्वर ने मुझे काम दिया है, भाईयों भेनों इस उपेक्षा में लाखों करोडों जन्भावनाओं के अपमान का भाव चिपा था, इसके पीछे पिछली सरकारों का नहीत स्वार्थ था, लेकिन भाईयों भेनों यह लोग हजारों वर्थ पुरानी हमारी संस्कृति की शक्ति को समझ नहीं पाई है, वो यह भूल गए कि आस्तागे केंद्र सिर्फ एक धांचा नहीं, बलकि हमारे लिए यह प्रान शक्ति है, प्रान बायू की तरह है, वो हमारे लिए ऐसे शक्ति कुझा है, जो कठीन से कठीन परिसीतियों में भी हमें जीमंत बनाए रखते हैं, उनकी गोर उपेक्षा के बावजुद, ना तो हमारे अध्यत्मिक केंद्रों का महत्व कम हुआ, ना ही उन्हें लेकर हमारे समर्पन भाव में कोई कमी आई, और आज देखिए, काशी, उज्जेन, अयोध्या, अंगिनेत, ऐसे सद्धा के केंद्र अपने गवरों को फुलन प्र आप्त कर रहे हैं, केदारनाद, बद्रिनाद, हैमकुंद जाब, वे भी स्रध्धा को समालते हुए, आधुलिकता से, उसके उस्विधाओं से जोड़ा जा रहा है, अयोध्य में इतना भव्यराम मंदिर बन रहा है, गुजरात के पावागड में, मा कालिका के मंदिर से ल आरत अपने सांस्कृति को ठान का आवान कर रहा है, आस्ता के इन केंदरों तक पहुंचना, अब हर सद्धानों के लिए सुगम और सरल हो रहा है, और जो व्यवस्ता है विक्सित हो रही है, वो हमारे बड़े बुजुरुगों के लिए तो सुविधा है, लेकिन मुझे भ के लिए भी ये सुरद्धा का आकरशन का केंदर बनेंगे, वो हमारी नीती होनी चाहिए, अब हमारे दिद्ध्यांक साथी भी इनस्तानों पर जाकर दर्शन कर रहे हैं, मुझे याद है मैंने जब गिरनार में रॉप्वे बनाया, असी असी साल के माता, पिता ऐसे बुजुर लोग वहां आने के बाद मुझे चिठी लिखते थे, कि कभी सोचा नहीं था, कि गिरनार परवत में जाकर के तिर्तिक्षेत्रों के हम पूजा दर्शन कर पाएंगे, आज में इतने अशिरवाद दे रहे हैं, एक रॉप्वे ब देकर गर्व के भाव से भर गया है, उत्राखन की ये देव भुमी स्वयम इस परिवरतन की साक्षी बन रही है